सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। सभी भाई बहनों से विनती है कि वीडियो को पूरा जरूर देख करके जाना और पसंद आए तो लाइक भी कर देना। सबसे पहले तो एक बात बता दें कि उत्तर प्रदेश में जो कुछ दिन पहले मैंने आपको जानकारी दिया था, बहनों ने कहा था कि बावन सौ पचास रुपया उनके खाते में अंडर प्रोसेसिंग में लगा है, तो वो पैसा कल सक्सेस हो गया है। आज आप ऑल इंडिया के माध्यम से जानकारी ले रहे हैं। नितेश निडर बहन है, बुलंदशहर से आती हैं, उन्होंने भी मैसेज किया कि भैया जी गुड मॉर्निंग, कल शाम को मेरे अकाउंट में बावन सौ पचास रुपए आए हैं, ये किसके पैसे हैं? मैंने पिछले दिन एक दो दिन हो चुके हैं मैंने इस पर वीडियो दिया था, उसमें कमेंट बॉक्स में आप सब बहनें चेक कर सकती हैं, वहां पर अगर कोई जानकारी आई होगी तो अपडेट वहां पर लगा दी गई होगी। उसके अलावा भी कुछ बहनें हैं जैसे कि हेमलता, ये आती हैं बुलंदशहर से, इन्होंने भी अपने वहां से जानकारी भेजी है। तो दोनों बहनें ये बुलंदशहर से हैं और बुलंदशहर जिले में बावन सौ पचास रुपया इन बहन का भी देखने को मिला है। और आप यहां पर पूरा इनका मैसेज भी देख सकते हैं। वहीं पर आपको बता दें सत्ताईस तारीख यहां पर डेट भी देख सकते हैं। तो कल सत्ताईस मार्च को बावन सौ पचास रुपए आ गए हैं, जिसकी सूचना आज सुबह सुबह बहनों ने ऑल इंडिया को प्रोवाइड की है। अब ऐसे में आपको बता दूं, बहन ने लिखा भी है कि बुलंदशहर में आज बाईस सौ, ये नहीं, बाईस सौ नहीं, बावन सौ पचास रुपए आए हैं। नीचे इन बहन ने यह भी लिखा कि दो सौ पचास रुपया कम है, तो दो सौ पचास रुपया कम क्यों है इसके बारे में तो जानकारी नहीं है। बहन के अकॉर्डिंग उनका कहना है कि पचपन सौ रुपए मिलने चाहिए थे, लेकिन बहन पचपन सौ रुपया इकट्ठा किसी भी एक मद में नहीं आता। जब भी आता है तो एक तो पैंतालीस सौ के मद में आता है और दूसरा जो आता है वो राज्य सरकार का, जिसको अतिरिक्त मानदेय बोलते हैं, और इसी को आप पीएलआई भी समझ लो, अतिरिक्त मानदेय भी समझ लो। हम समझते हैं केवल अतिरिक्त मानदेय, लेकिन विभाग इसके ब्रैकेट में पीएलआई भी लिख देता है। तो ये पैसे ऐसे आते हैं, और पहले जो पंद्रह सौ की जगह पहले एक हजार आता था, तो इसीलिए पैंतालीस सौ और एक हजार आपको लगता है पचपन सौ होने चाहिए थे, लेकिन नहीं, वो आपके छह हजार हो चुके हैं, पैंतालीस सौ प्लस पंद्रह सौ, तो वो तो छह हजार हो ही चुके। बाकी पीएलआई का आपका पंद्रह सौ रुपया जो आता है शर्तों के हिसाब से वो अलग होता है। इतना ऐसे कुछ मानदेय देखने को उत्तर प्रदेश में मिलता है। तो आप सब बहनें बताएं जो वीडियो देख रहे हैं, क्या अन्य किसी जिले में बावन सौ पचास रुपए के मद में ये पैसे नहीं लगाए गए या लगाए गए हैं? तो आप सब बहनें इसी वीडियो में कमेंट में अवगत करा सकती हैं, क्योंकि मुझे दोनों एक ही जिले के मैसेज आए हैं, नितेश निडर बहन बुलंदशहर से और ये हेमलता बहन बुलंदशहर से। और इनके अलावा अभी दो दिन पहले जो मैंने वीडियो दिया था बावन सौ पचास रुपए का, मैंने पूछा था ये किस मद में है, मानदेय है या कुछ और है, तो उसमें कमेंट में अगर किसी भाई बहन ने जानकारियां दी हो, मुझे टाइम नहीं मिला उन वीडियो को चेक कर पाने के लिए, लेकिन जो है आप लोगों को अगर जानकारी हो तो इस वीडियो में कमेंट में बता देना। इधर बात करते हैं, मैं आपको बता दूं और भी मानदेय की कुछ जानकारियां हैं, जैसे कि पंद्रह सौ रुपया, जैसे कि पैंतालीस सौ रुपया, इसके बारे में भी बहन ने भेजा। अनीता बहन है और ये मुरादाबाद जिले से आती हैं, तो उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद जिले में इन्होंने कहा कि भैया जी मेरे अकाउंट में पैंतालीस सौ के दो मैसेज लगे हैं, पैंतालीस सौ प्लस पैंतालीस सौ और एक पंद्रह सौ का भी मैसेज लगा है, तो पैंतालीस पैंतालीस सौ के दो मैसेज उन्होंने साफ साफ लिखा है। और आगे आपको हम भी दिखाते हैं, देखिएगा ये एक इनका पंद्रह सौ का मैसेज जो आप देख रहे हैं, जैसा कि उन्होंने कहा एक पंद्रह सौ का और दो पैंतालीस सौ के, तो पंद्रह सौ वाला एक आपने ये देख लिया। नाम भी आप चेक कर सकते हैं, बेनिफिशियरी नेम में आप देख सकते हैं ये अनीता लिखा हुआ है, पर्पज में भी आप देख सकते हैं अतिरिक्त मानदेय और ब्रैकेट में पीएलआई लिखा हुआ है, यानी वही पंद्रह सौ जो राज्य सरकार उत्तर प्रदेश की अब देती है। अब देखो, अब पैंतालीस सौ वाला भी देख सकते हैं, ये देखो पैंतालीस सौ रुपए यहां पर ये लगे हुए हैं। और आपको बता दें आ, बाकी देखो पर, पर्पज में यहां पर इस तरह से नंबर पड़ा हुआ है, नंबर आता है तो आप समझ जाते हैं कि ये मानदेय वाला ही ऐसे देते हैं। और देखो ये यहां पर आ, ये देख सकते हैं, इसमें एक चीज और मैं बताना चाहूंगा आप सभी को, तो अभी ये ट्रांजैक्शन आईडी में देखो लास्ट में छप्पन तेईस है, ताकि आपको ये ना लगे कि एक ही मैसेज को हमने दो बार दिखा दिया। अब ये देखो दूसरा पैंतालीस सौ वाला मैसेज, ये देखो पैंतालीस सौ और ट्रांजैक्शन आईडी में देखो इकहत्तर छियानवे इसमें दिया हुआ है, तो दोनों अलग अलग हैं, तो इस तरह से आप ये जो है समझ सकते हैं। इसके अलावा देखो बेनिफिशियरी नेम में भी देखो अनीता है, तो यही दोनों जो है इनके यहाँ पर लगे हैं, अनीता बहन के पैंतालीस सौ के दो मैसेज लगे हैं और पंद्रह सौ का एक। अभी ये सक्सेस नहीं हुए हैं, ये केवल अंडर प्रोसेसिंग में लगे हैं। तो ये आप देख सकते हैं अनीता बहन ने की जानकारी अपने वहां से ऑल इंडिया को भेजी है। अब दोस्तों चलते हैं आगे और आपको कुछ अन्य जानकारियां भी देती हैं मानदेय से रिलेटेड, कोई भी अपडेट, कोई भी जानकारी बावन सौ पचास रुपए से रिलेटेड या पैंतालीस सौ पंद्रह सौ से रिलेटेड, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और बाकी भाइयों बहनों आप ये जरूर बताना कि बावन सौ पचास रुपया क्या केवल बुलंदशहर में ही देखने को मिला है या अन्य किसी जिले में भी आया है। ऐसा तो नहीं किसी अन्य मद का पैसा हो और पहले भी कहीं कहीं आ भी चुका हो, तो इसीलिए वहां पर ज्यादातर देखने को नहीं मिल रहा, तो आप लोग अवगत करा देना। इधर आप देख सकते हैं रेखा चौधरी बहन है, शहडोल जिले से आती हैं और मध्य प्रदेश की बहनें संघर्ष तो कर ही रही हैं, साथ ही साथ उन्होंने कुछ अपनी बातों को भी रखा है, ऑल इंडिया के माध्यम से कुछ कहना चाहेंगे। आओ मिलकर कदम बढ़ाएं, अपना मोर्चा सफल बनाएं, हम अपना अधिकार मांगते नहीं किसी से भीख मांगते, नींद हमारी खोई है, एमपी सरकार सोई है, ना वेतन है ना पेंशन है, जीवन भर का टेंशन है, आधी रोटी आधा पेट, संविदा जीवन चढ़ गया भेंट, अभी करो अर्जेंट करो, हमको परमानेंट करो, मामा तेरे राज में बहनों क्या सम, जो है बहनों क्या मझधार में, आ, बाकी बहनों को किया मझधार में या जो भी ऐसे आप समझ सकते हैं। दस हजार में दम नहीं, तीस हजार से कम नहीं, जुल्म जोर की टक्कर में संघर्ष हमारा नारा है। और आगे आपको बताते हैं, आ, सबको बांटो हमको डांटो, नहीं चलेगा नहीं चलेगा, शौक नहीं मजबूरी है, ये हड़ताल जरूरी है, अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। इस तरीके से बहनों ने अपनी वहां पर बात को कहना चाहा है और कल धरनों के माध्यम से, रैलियों के माध्यम से बहनों ने इसी तरीके से आवाज को कल उठाया है और कल शाम को आप सबने वीडियो देखा भी था। इधर बात करते हैं शहडोल जिले से, ये आप देख सकते हैं मछली विभाग कमिश्नरी ऑफिस वगैरह के सामने हड़ताल बहनें कर रही हैं और कुछ फोटो आप देख सकते हैं आज के इस वीडियो में। बाकी कल धरने के वीडियो प्रसारित किए गए थे। मधु बहन है, गुना जिले से आती हैं और वहां पर भी काफी मात्रा में बहनें देखने को मिली हैं। काफी भारी भरकम भीड़ आप देख सकते हैं कार्यालय कलेक्टर और जिला दंडाधिकारी के सामने गुना जिले में बहनों का ये संख्या बल आप देख सकते हैं, काफी जो है भीड़ देखने को मिली है। तो मध्य प्रदेश के हर जिले में ज्यादातर बहनों का संघर्ष जो है देखने को मिला है संयुक्त मोर्चा के बैनर तले। संतोष देवी बहन है, श्योपुर से आती हैं और आप देख सकते हैं यहां पर आंगनबाड़ी बहनों का प्रदर्शन जारी है। इधर मधु बहन है, गुना जिले से आती हैं, वहां से रैली का वीडियो आया था और महारैली आपने देखी है, कल दिखा भी दी गई है। साधना बहन है, सतना जिले से आती हैं, वहां से भी धरने के कुछ वीडियो और ये हमने कल प्रसारित कर दिए हैं ऑल इंडिया पर। कल शाम को ये रैली के वीडियो दिखाए जा चुके हैं और यहां पर तस्वीरें आप कुछ देख सकते हैं। वहीं आगे और धीरे धीरे चलते हैं, अभी बहुत सी जानकारियां आपको देना बाकी है इस वीडियो में, तो बने रहना हमारे साथ। लाइक कर देना ऑल इंडिया की सच्ची खबरों के लिए और बहनों की इस ताकत के लिए। आप सब शेयर भी कर दिया करो, अपनी ही आवाज है, कोई और हम सबकी लड़ाई नहीं लड़ेगा। जो हम सब सोचे कि बड़े बड़े न्यूज चैनल जो टीवी वाले हैं वो सब हमारा कुछ साथ देंगे, कुछ बड़ा करेंगे, नहीं, अपनी लड़ाई हम सबको स्वयं लड़नी पड़ती है। सलमा भी बहन है, शाजापुर जिले से आती हैं और उन्होंने भी अपने वहां जो जानकारियां भेजी हैं। संयुक्त मोर्चा के बैनर तले चार किलोमीटर दूर तक रैली बहनों ने निकाली है। तो आप देख सकते हैं बहुत सारी रैलियों के वीडियो भी हमारे पास आए थे और ये सब के सब वीडियो कल शाम को आप सबने देख लिए हैं। हम बस तस्वीरों के माध्यम से एक बार अवगत कराना चाहेंगे सरकार प्रशासन को कि बहनों की समस्याओं पर विचार किया जाए। इधर आप देख सकते हैं नलखेड़ा तहसीलदार को बहनों ने ज्ञापन दिया है मुख्यमंत्री जी के नाम संबोधित करते हुए। तो उन्होंने बहनों ने कहा कि भैया जी अपने ऑल इंडिया पर ये जरूर दिखाएं। आ, इनका नाम संगीता जैन है, ग्राम जो है ताखला में से आती हैं और जो है नलखेड़ा तहसील इनकी पड़ती है, बगलामुखी नगरी से प्रसिद्ध है नलखेड़ा। इस तरह से आप देख सकते हैं, एक जानकारी वहीं से निकल के आई है। बहनों ने वहां पर भी ज्ञापन सौंपे हैं और जैसा कि आप ऑल इंडिया के इस वीडियो में तस्वीर के माध्यम से देख सकते हैं, जो भी वीडियो स्वरूप आई हैं चीजें उनको कल मैंने दिखा दिया था, जो शेष रह गए होंगे उनको आज प्रदर्शित कर देंगे सुधांशू पटेल वाले चैनल पर। अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। आप देख सकते हैं इस तरह से बहनें अपने संघर्ष को आगे लेकर के चल रही हैं। और आगे आप देख सकते हैं ये एक बैनर भी ऑल इंडिया के पास में आया है। और इनके अलावा आपको बता दें कि यहां पर मध्य प्रदेश के जो है आगर जिला नलखेड़ा तहसील ग्राम ताखला में रहती हैं बहन, और इन्होंने कहा है कि सीडीपीओ सुपरवाइजर मैडम और आंगनबाड़ी बहनें सबने मिलकर के एक साथ रैलियां वहां निकाली हैं, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इन सब के बीच में कुछ जो अपोजिट वाले यूनियन हैं जिनको इस इन बात से दिक्कत है कि कहीं आंगनबाड़ी बहनें लड़कर के अपना मानदेय ना बढ़वा लें, इसके चक्कर में उनकी टांग खींची जा रही है। सरकार से मिलकर के मानदेय कटवाने के लिए लेटर तक लिखे जा रहे हैं। लेटर हमारे पास पहुंचे भी हैं, लेकिन हम अब उन चीजों को वरीयता ज्यादा नहीं दे रहे हैं, क्योंकि जो बहनें संघर्षरत हैं उनकी हिम्मत को बढ़ाना है, ना कि उनकी हिम्मत को कमजोर करना है। बहनों ने अच्छा प्रदर्शन किया है और अच्छे तरीके से आज संयुक्त मोर्चा आगे बढ़ भी रहा है। उम्मीद यह है कि जल्द से जल्द सरकार इनको वार्ता के लिए बुलाएगी और उसके बाद इन बहनों का मानदेय बढ़ेगा, पूरी उम्मीद इस बात की है। अब ऐसे में मैं आपको बताना चाहूंगा, आप सब इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट में जरूर बताना। फिलहाल माया चौहान बहन है, सहायिका हैं, और उन्होंने अपने वहां से कुछ ये फोटो वीडियो भेजे थे। मैं एक बात जरूर जो है कहना चाहूंगा, पैसा तो बढ़ेगा, अभी भी दस हजार मिलता है, आगे भी बहनें कुछ ना कुछ तो इस धरने के बाद से मध्य प्रदेश में हासिल कर ही लेंगी। तो दस हजार से ऊपर मानदेय बहनों का देख लेना, जल्द से जल्द देखने को मिलेगा। बहनों का जो प्रदर्शन है वो भी ठीक ठाक चल रहा है, अच्छे तरीके से सारी चीजें बहनें कर रही हैं और उम्मीद है उनको जीत जरूर मिलेगी। इधर बात करते हैं अन्य राज्यों की, तो आप अपने अपने वहां पर भी बहनों कुछ न कुछ कदम उठाएं। राधा साहू बहन मध्य प्रदेश से, उन्होंने कहा जय श्री कृष्ण सुधांशु भैया, मैं राधा साहू मध्य प्रदेश के विदिशा से हूं। सुपरवाइजर एवं परियोजना अधिकारी, कार्यकर्ता, ये सभी लोग जो है संयुक्त मोर्चा दरअसल बनाया गया है और उसी के तहत कलेक्ट्रेट का घेराव किया गया विदिशा से। तो वीडियो आया है, देखेंगे, या हो सकता है प्रदर्शित भी कर दिया गया हो। इधर आप देख सकते हैं जबलपुर से भी बहनों ने बताया कि जो है बहुत बड़ा प्रदर्शन वहां पर भी देखने को मिला है, न्यूज चैनल में दिखाइएगा। तो आप देख सकते हैं ये बहुत सारी भीड़ है बहनों की और ये ताकत है आंगनबाड़ी बहनों की, जो कि आप ऑल इंडिया के माध्यम से अब सब देख रहे हैं। इधर बात करते हैं भगमनी, जो कि गाजीपुर से आती हैं, उन्होंने एक मैसेज भेजा है। उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों, बहुत सी बहनें तो हो सकता है चली गई होंगी वीडियो छोड़ करके, लेकिन अगर आप देख रही हैं तो एक बात आपको बताना चाहेंगे, एक मैसेज हमारे पास आया है। वैसे तो मैं इस मैसेज को यहां पर इसकी पुष्टि नहीं करता, क्योंकि इस मैसेज में ना तो किसी ने ये लिख करके भेजा है कि ये मैसेज टाइप किसने किया है, ये पूरा सही है या नहीं है, लेकिन हम वायरल खबर के तौर पर आपको एक जानकारी दे रहे हैं, इसको आप जो है पुष्टि के तौर पर मत लीजिएगा। इसमें लिखा क्या है कि प्रदेश के समस्त स्वच्छताग्राहियों को अवगत कराना है। तो यह मैसेज जाहिर सी बात है उन लोगों ने लिखा होगा जो स्वच्छताग्राहियों से जुड़े हुए लोग होंगे, आंगनबाड़ी बहनों से रिलेटेड किसी ने यह टाइप नहीं किया है। अब उन स्वच्छताग्राहियों ने क्या लिखा इसमें कि 3 अप्रैल को लखनऊ में आंगनबाड़ी आशा और रसोईया आदि संविदा कर्मियों को बुलाया गया है। उपरोक्त सभी कर्मियों को संबंधित विभाग से लखनऊ पहुंचने की अनुमति दी जा चुकी है, जिसमें गृह मंत्री श्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, भाजपा अध्यक्ष श्री जयप्रकाश नड्डा, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी व संबंधित विभाग के मंत्री और प्रदेश के शीर्ष अधिकारी के पहुंचने की सूचना है। उपरोक्त संविदा कर्मियों को सरकार द्वारा नियमित किए जाने की पूरी संभावना है, जो कि अपने आप में ही सारा जो है टाटा फिस हो गया। नियमित तो करने से रहे, ये चाहे आज आप जो है इस बात को हमारी गांठ बांध लीजिएगा, अभी 3 अप्रैल दूर नहीं है, नियमित को लेकर के कोई बात तक नहीं होगी, और होगा भी कि अब हमारी सरकार सत्ता में आए तो हम जो नियमित कर देंगे, तो वो एक महज जुमला ही भविष्य में साबित होगा। सम्मानजनक मानदेय का तो आपने देख ही लिया, जब वो नहीं मिल सकता 10,000, जबकि तमाम राज्य दे रहे हैं, तो नियमित आपको कैसे कर देंगे वो, सोचो। अभी आगे चलते हैं और आपको बताते हैं, ऐसे में प्रदेश के स्वच्छताग्राहियों के लिए सुनहरा अवसर है, जिसमें पहुंच करके स्वच्छताग्राहियों को अपना शक्ति दिखाना होगा। प्रदेश के स्वच्छताग्राहियों को भी रैली में शामिल किया जाए। इसकी अनुमति लेने के लिए श्री अश्विनी त्रिपाठी जी लखनऊ निकल चुके हैं। प्रदेश के सभी स्वच्छताग्राहियों को तैयार रहना है। जैसे ही विभाग की तरफ से रैली में शामिल होने के लिए अनुमति प्रदान हो जाती है, प्रदेश के सभी स्वच्छताग्राहियों को 3 अप्रैल को लखनऊ रैली में शामिल होना चाहिए। तो ये अपना स्वच्छताग्राही वाले जो लोग होंगे उनके यूनियन के, तो वो सब उनको ये सब बता रहे कि कार्यकर्ता इनको इनको लेकर के बुलाया जा रहा 3 अप्रैल को, और इनको नियमित किए करने को लेकर के बातें हो सकती हैं, इसकी पूरी संभावना है। तो ये महज अभी एक ऐसे ही आप वायरल खबर समझ सकते हैं, इसकी ऑल इंडिया पुष्टि नहीं करता, क्योंकि ये कोई लेटर के आधार पर चीजें नहीं है। अगर कुछ होगा, अनुमति मिली होगी, ऐसा कुछ होगा कार्यक्रम 3 अप्रैल का, तो लेटर हम तक पहुंच जाएगा, तो हम आपको खुद ही बता देंगे। इधर बात करते हैं अगली जानकारी की। यह आंगनबाड़ी कार्यकर्ता मंजू देवी हैं और मोती छपरा ब्लॉक जो है नेबुआ और नौरंगिया जिला कुशीनगर से 27 तारीख को पोषण पखवाड़े के तहत वहां पर चर्चा की गई, प्रभात रैली निकाली गई, उसी का वीडियो और वहीं से कुछ फोटो ये सब उन्होंने भेजी है जो कि आपने देखी। ये लीला बहन है बांदा से, उनके वहां से भी पोषण पखवाड़ा मनाया गया है, फोटो ऑल इंडिया को भेजी गई है। और ये रीता सिंह बहन हैं और इन्होंने भी अपने आजमगढ़ से फोटो भेजी है।
ये कौशल्या हैं, कुशीनगर से आती हैं। ये चंद्र अमरचंद लाल जी हैं, दरभंगा जिले से आते हैं। बहनों का वहां पर अभी रिटायरमेंट हुआ है तो उसी के समक्ष कुछ चीजें वहां पर उन्होंने भेजी। सादिका बहन सिद्धार्थनगर से और ये लक्ष्मी बहन सीतापुर से, साथ ही ये लक्ष्मी बहन सीतापुर से वहां पर ये कार्यक्रम मनाए गए। अमरचंद लाल जी दरभंगा से, उन्होंने एक और फोटो भेजी थी। बहनों को वहां पर जो तीन महीने रिटायर हुई थी वही कार्यक्रम मनाया गया। सूरजकली बहनें रायबरेली से आती हैं और ये सोनी बहनें शाहजहांपुर से आती हैं। यहाँ पर भी कोई कार्यक्रम चल रहा है जिसके बारे में उन्होंने जानकारी भेजी थी। और ये आप देख सकते हैं मेरा आंगन आ, मेरे बच्चे, इस तरह से लिखा है, हमारा आंगन हमारे बच्चे, वही वाला, तो इन्होंने लिख करके इस, इस ऐसा रंगोली एक भेजा है। कुसुम तिवारी बहनें गोंडा से आती हैं और गोंडा से बिछुड़ी में पोषण पखवाड़ा के तहत आयोजित कार्यक्रम में सीडीपीओ ने सही पोषण के लिए लाभुकों को मोटे अनाज के बारे में जागरूकता फैलाई। तो कुसुम तिवारी बहन गोंडा से वही पोषण पखवाड़े के तहत जो मिलेट्स यानी मोटे अनाज हैं उन्हीं की उप, उनके उपभोग को लेकर के रैलियां निकाली जा रही हैं। उनकी उपयोगिता जो है उनका सेवन यानी किया जाए, उपभोग का मतलब होता ही सेवन करना। तो कुसुम तिवारी गोंडा से आती है, उनके वहां से कुछ ये वीडियो, और आयशा खातून आजमगढ़ से उनके वहां से एक फोटो। तो आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं और आप सब भाई बहनों से हम एक बात जरूर पूछते हैं, क्या आप सबको आज का ये वीडियो पसंद आया? अगर आया तो कमेंट बात बा, कमेंट बॉक्स में बताना। और वहीं दूसरी तरफ बहनों, जो बुलंदशहर में आपको बावन सौ पचास देखने को मिले हैं, क्या अन्य किसी जिले में मिले हैं? इसके बारे में जानकारी हो तो अवगत कराना। यह भी पता हो कि किस मद के हैं तो अवगत कराना, क्योंकि मानदेय आता है तो पैंतालीस सौ मद में आता है, पंद्रह सौ में आता है, हजार में आता है, पांच सौ में आता है, मानदेय हो चाहे पीएलआई हो, इस तरह से आते हैं। लेकिन ये बावन सौ पचास में तो देखने को नहीं मिलते थे। खैर, आप लोग अवगत करा देना।